Hey guys myself Kinjal welcome back to my channel. So guys आज के वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मीशो साड़ीज़ हॉल। जी हाँ आप लोगों को पता है कि मुझे साड़ीज़ बहुत पसंद है और आप लोगों को भी बहुत पसंद है, तो इसीलिए लेके आई हूँ Meesho sarees haul. So let's get started. सबसे पहली जो साड़ी है और जो बहुत ही ब्यूटीफुल है, येलो कलर की है, जिसके अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे कट बॉर्डर है, यहाँ पे डिज़ाइन की गई है। इसको मैं पूरी ओपन करके दिखाती हूँ। ये इसका फैब्रिक जो है वो डोला सिल्क फैब्रिक है। तो चलो इसको पूरा ओपन करके देखते हैं। सबसे पहले इसके पल्लू से स्टार्ट करते हैं। पल्लू में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है वो कट बॉर्डर देखने को मिल जाती है इस तरह से, जिसमें वर्क किया गया है। बहुत ही ब्यूटीफुल सा थ्रेड वर्क किया गया है, ये देखिए। और उसके बाद पल्लू स्टार्ट होता है, तो पल्लू में भी बीच बीच में आपको जो है वो इस तरह की एम्ब्रॉयडरी देखने को मिल जाती है और वर्क, गोल्डन थ्रेड वर्क भी आपको पल्लू में जो है वो देखने को मिल जाता है। बहुत ब्यूटीफुल साड़ी है, डोला सिल्क है और ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है मीशो की तरफ से, वो भी बता दूँ। ये देखिए इस तरह से, और बीच बीच में भी आपको मिलता है। तो आप हल्दी के लिए लेना चाहते हो, वेडिंग्स के लिए लेना चाहते हो, डेफिनेटली आप ले सकते हो, वैसी है। ऑल ओवर साड़ी में आपको ऐसी एम्ब्रॉयडरी छोटी छोटी आप देख रहे हैं ना, फ्लावर वाली, वो मिल जाएगी। नीचे प्लेट्स में आप देखोगे तो प्लेट्स में भी आपको जो है इस तरह की कट बॉर्डर वगैरह मिल जाएगी। अच्छा, इसके साथ फ़ोटो में जो है मुझे याद है तब तक पिंक कलर का ब्लाउज़ दिखाया था, बट मुझे जो रिसीव हुआ है वो येलो कलर का ही रिसीव हुआ है, सेम कलर का। कॉन्ट्रास्ट कलर का ब्लाउज़ जो है वो मुझे रिसीव नहीं हुआ है। तो ब्लाउज़ की हम बात करते हैं तो ब्लाउज़ में आपको इस तरह का वर्क वाला येलो कलर का ही सिल्क वाला आपको ब्लाउज़ मिलता है, जिसमें आपको एक तरफ इस टाइप की आपको वर्क एंड डिज़ाइन, मतलब कि फ्रंट साइड आपकी पूरी हैवी हो जाएगी। ये एक साइड की स्लीव दी गई है और ये वर्क दिया गया है। दूसरी साइड के लिए मतलब कि बैक साइड आपकी प्लेन रहेगी और दूसरी साइड की जो स्लीव का वर्क है वो इस तरह से दिया गया है। तो बैक साइड जैसे मैंने बताया कि प्लेन रहेगी, अदरवाइज फ्रंट एंड स्लीव जो है वो हैवी हो जाएंगे। अच्छी वाली है, ऑल ओवर देखा जाए तो आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। प्राइस के अकॉर्डिंग थोड़ा सा क्वालिटी में लाइक की जो है वो कम है क्वालिटी। उसके बाद की साड़ी है वो इस तरह की है, बहुत ब्यूटीफुल से ब्लाउज़ के साथ है। अच्छा, मेरी लिंक के थ्रू आप Meesho Download करने के बाद शॉपिंग करते हो तो आपके फर्स्ट ऑर्डर पे आपको थर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। Meesho Download now करके मेरी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट रो में ही मिल जाएगी। साथ ही मैं ट्राई करूंगी कि कमेंट बॉक्स में भी पिंक कर दूँ ताकि आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। और ज़्यादा अपडेट के लिए आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो। ये सारों के कोड्स होते हैं वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप मेरा कोड डालने के बाद आप देखते हो मीशो पे और प्रोडक्ट नहीं दिखती, that means कि सोल्ड आउट है, तो सोल्ड आउट होगी तो नहीं दिखेगी। तो ये बहुत ब्यूटीफुल सी येलो एंड रेड के कॉम्बिनेशन वाली सिल्क की साड़ी है। तो इसका भी हम पल्लू से इसके स्टार्ट करते हैं।
इसका फ़ोटो बहुत अच्छा लग रहा था, देख के ही मेरे को लेने का मन हो गया था। और इसमें बहुत सारे कलर्स ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। ये पल्लू है, पल्लू में आपको गोल्डन वुवन डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपको गोल्डन डिज़ाइंस देखने को मिल जाएगी, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद जो है वो साड़ी स्टार्ट होती है तो साड़ी में यहाँ पे आपको गोल्डन वुवन डिज़ाइन अगेन देखने को, इतनी ब्रॉड वाली बॉर्डर देखने को मिल जाती है। बीच में आपको इस तरह की येलो कलर की डिज़ाइन देखने को मिलती है। ये सिल्क की साड़ी है, नीचे की तरफ भी आपको इस तरह की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। तो इसका कपड़ा की हम बात करते हैं तो इसका कपड़ा जो है अच्छा है, इतना मोटा सा नहीं है। वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, वैसे ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है तो सॉफ्ट है, मतलब कि बहुत हार्ड वाला नहीं, क्वालिटी कपड़े की अच्छी है। ये देखिए आपको कैमरे में दिख ही रहा होगा। और बीच बीच में भी आपको ऐसे सेल्फ वुवन वाली डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। ऑल ओवर साड़ी में आपको इस तरह से डिज़ाइन देखने को मिलती है। ये साड़ी है, इसके साथ जो है वो ब्लाउज़ दिया गया है। ब्लाउज़ जो है वो फुल्ली स्टिच दिया गया है। बहुत ब्यूटीफुल ब्लाउज़ है। इस तरह से जैसे फ़ोटो में है वैसा ही दिया गया है। इसका क्लोजअप लुक आप देख सकते हो, जिसमें आपको सीक्वेंस वर्क देखने को मिल जाता है। इसका फैब्रिक जो है वो भागलपुरी सिल्क है, पेडेड ब्लाउज है। बस कपड़ा थोड़ा सा लो क्वालिटी का है, अदरवाइज वर्क डिज़ाइन बहुत ब्यूटीफुल है। स्लीव में भी आपको इस तरह से सीक्वेंस वर्क एंड सब कुछ देखने को मिल जाता है। बैक साइड आप देखोगे तो बैक साइड बंद करने के लिए आपको हुक वगैरह ये डोरी मिल जाती है, जो आप बंद करने के लिए और पैटर्न के लिए यूज़ कर सकते हो। और ये जो है वो इसमें मार्जिन नहीं है, अंदर की तरफ जो है वो मार्जिन नहीं है, मतलब कि कट टू कट है। तो अगर आपकी साइज़ है तो लीजिएगा, ये एक्सेल साइज़ तक जाएगा ही जाएगा, तो आपकी साइज़ वहाँ तक की है तो आप डेफिनेटली ले सकते हो। बहुत ब्यूटीफुल है, लेकिन इसके कपड़े की क्वालिटी थोड़ी सी लो है, अदरवाइज़ वर्क वगैरह जो है वो बहुत अच्छा है। उसके बाद की जो साड़ी है वो इस तरह से पिंक कलर की है, सीक्वेंस वर्क वाली है। इसमें भी कलर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, तो मतलब कि आपको पिंक कलर की नहीं लेनी है तो आप ब्लैक कलर की या और कोई ले सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो इसके भी हम पल्लू से स्टार्ट करते हैं। पल्लू में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको सीक्वेंस वर्क देखने को मिल जाता है। यहाँ पे पूरा सीक्वेंस वर्क आपको देखने को मिलता है पल्लू में, ये देखिए इस तरह से। तो पूरा हैवी सा आपको सीक्वेंस वर्क मिल जाता है। ये पार्टी वेयर साड़ी है, इसको आप इवनिंग में पहन सकते हो, रिसेप्शन में पहन सकते हो, वैसी है। इसमें ब्लैक कलर भी बहुत ब्यूटीफुल लगता है। उसके बाद ऐसी पतली सी सीक्वेंस वाली बॉर्डर देखने को मिलेगी आपको। बीच बीच में जो है पूरी साड़ी में आपको सीक्वेंस वर्क देखने को मिल जाता है। साड़ी के फैब्रिक की हम बात करते हैं तो इसका जो फैब्रिक है वो जॉर्जेट का है, ये देखिए।
और अच्छी वाली है, पहनने के बाद डेफिनेटली अच्छी लगेगी, क्वालिटी अच्छी है। आप अगर सीक्वेंस वर्क वाली साड़ी लेना चाहते हो तो ये ले सकते हो, गर्मियों में भी आराम से आप इसको पूरा दिन कैरी कर सकते हो, वैसी है। इसके साथ जो ब्लाउज़ पीस आया है वो भागलपुरी सिल्क फैब्रिक का है, रानी पिंक कलर का है। ये देखिए पूरा प्लेन है और आपको ऐसी बॉर्डर मिलती है जिसको आप अपनी स्लीव वगैरह में लगवा सकते हो सीक्वेंस वर्क वाली। एक ये मिलता है, एक दूसरा मिलता है जो उसमें भी आपको सेम ऐसी ही बॉर्डर मिल जाती है जो आप स्लीव वगैरह में लगवा सकते हो, अदरवाइज़ पूरा प्लेन है। तो ये ब्लाउज़ पीस के लिए दिया गया तो ब्लाउज़ पूरा प्लेन रहेगा और साड़ी जो है वो ऑल ओवर साड़ी में आपको सीक्वेंस वर्क देखने को मिल जाता है। उसके बाद मैंने ली है वो इस तरह की ब्लू कलर की साड़ी है, ये देखिए light blue and dark blue के कॉम्बिनेशन में है। इसके भी हम पल्लू से स्टार्ट करते हैं। पल्लू में यहाँ पे आपको light blue and dark blue colour देखने को मिल जाए, मतलब कि स्लाइटली आप देखोगे ना तो स्काई ब्लू कलर की आपको जो है वो बॉर्डर देखने को मिल जाती है। और उसके बाद साड़ी स्टार्ट होती है। इसका फैब्रिक भी अगेन जॉर्जेट का है, ये भी अगेन सीक्वेंस वर्क वाली साड़ी है। ये देखिए पूरी साड़ी में आपको ऐसी जो है वो सीक्वेंस वर्क देखने को मिलता है। ये भी बहुत अच्छी लगेगी पहनने के बाद, इवनिंग में आप पहन सकते हो। बहुत लाइट वेट है because की गर्मियाँ बहुत स्टार्ट हो गई है, तो गर्मियों में हम इतनी मोटी सी सिल्की साड़ीज़ या इतनी हैवी सी साड़ीज़ नहीं कैरी कर सकते, बट इस टाइप की लाइट वेट होती है ना तो अच्छी लगती है। लाइक कि वेडिंग से कंपलसरी हमें हैवी साड़ीज़ पहननी पहननी है तो आप इस टाइप के फैब्रिक के साथ आप जा सकते हो, ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। और आप थोड़े पतले, अगर चबी हो तो आप थोड़े पतले भी दिखोगे। इसके साथ जो ब्लाउज़ पीस मिलता है उसका फैब्रिक सिल्क का है, शाइन करने वाला, और ऑल ओवर ब्लाउज़ पीस में आपको ऐसे सीक्वेंस वर्क देखने को मिलता है। जैसा साड़ी में देखने को मिलता है वैसा ही ऑल ओवर ब्लाउज़ में देखने को मिलता है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो अच्छी वाली है और I think मुझे याद है इसको लिए हुए मुझे बहुत टाइम हुआ, लेकिन इसकी प्राइस जो है वो भी अफोर्डेबल थी, तो आप लेना चाहते हो तो डेफिनेटली ले सकते हो। इयररिंग्स कैसी लग रही है वो बताइएगा। इयररिंग्स जो है वो भी मीशो की है, उसका वीडियो मीशो ज्वेलरी हॉल आ गया होगा, अदरवाइज़ आने वाला होगा। कुर्ती जो है वो भी मीशो की है, लेकिन बहुत पुरानी हो गई है। मैं अभी तो इसको लिटरली घर में पहनती हूँ, लेकिन बहुत अच्छी निकली है। इसको नहीं नहीं तो मैंने पंद्रह बीस बार या उससे भी ज़्यादा बार वॉश कर लिया है, उसके बाद भी आप उसकी क्वालिटी देख सकते हो। आइनिंग नहीं की हुई है तो थोड़ी सी श्रिंक दिखेगी, अदरवाइज़ एज it is है। तो डेफिनेटली आप जो आ सकते हो, ऐसा कुछ नहीं कि प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी आएगी या नहीं। मैं ढूंढ ढूंढ के लेती हूँ तो डेफिनेटली जो भी होगा मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। इनमें से कौन सी वाली साड़ी जो है वो आपको ज़्यादा पसंद आई है नीचे कमेंट करके बताइएगा। आज का वीडियो कैसा लगा वो भी बताइएगा। और मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then bye bye and take care.